जय बजरंगबली। प्रिय दोस्तों, आज पुनः आप लोगों का हमारे भाग्य Jyotish chintan में स्वागत है। कुछ मित्रों का कहना है कि आप मुझे बताइए भगवान कि हम परीक्षा में सफल कैसे नहीं होते हैं। परीक्षा में सफल होने के कुछ आज हम आप लोगों को अचूक उपाय बताने जा रहे हैं कि आप परीक्षा में कैसे सफल हो सकते हैं। प्रिय दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना है, बिल्कुल आपने सही सुना है कि आप परीक्षा में कैसे सफल हो सकते हैं। हम यह जानते हैं कि परीक्षा में हम सफल नहीं हो पाते हैं क्योंकि हम में कुछ कमियां रहती हैं। उन कमियों को दूर करने के लिए हम कुछ बातों का हमें विशेष ध्यान देना पड़ेगा और ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि हम इस चीज, हम यदि किसी कार्य में सफलता प्राप्त करना चाहते हैं या हम किसी पेपर देने जाते हैं किसी विषय का और उसमें हम सफलता प्राप्त करना चाहते हैं तो इन बातों का हमें ध्यान देना पड़ेगा। यदि आप परीक्षा या अन्य कोई कार्य के या किसी विषय में पेपर देंगे तो आप निश्चित ही, आप यदि करते हैं उपाय तो आप निश्चय ही सफलता आपको प्राप्त होगी और आप हंड्रेड परसेंट सफल होंगे। प्रिय दोस्तों, इन बातों को आपको विशेष ही ध्यान रखना पड़ेगा और जब ये इन बातों का आप ध्यान रखेंगे तो आप निश्चय ही सफल होंगे। कभी-कभी अपने पढ़ने वाले रूम में पेन, कॉपी और किताब खुली ना रखें। यदि आप ऐसा करते हैं तो आपके दिमाग में संतुलन और आपकी याददाश्त कमजोर हो जाती है और कमजोर हो जाएगी, इसलिए ऐसा ना करें। अपनी पेन और कॉपी किताब को बंद करके रखें पढ़ने वाले रूम पर। दूसरी बात आपको ध्यान देना है कि आप जिस टेबल पर पढ़ाई करते हैं उस टेबल पर आपको खाना नहीं खाना है और उस जगह पर आपको सफाई भी रखनी अति आवश्यकता है, आपको सफाई भी रखनी है। इन बातों का आप ध्यान रखें, आप हंड्रेड परसेंट सफलता प्राप्त होगी और आप मंजिल को, को अपने चूमेंगे और आपके हर जगह पर आपकी जय होगी। तीसरी बात को आपको ध्यान रखना है, जिस कमरे में आप पढ़ते हैं वहां पर कॉपी व किताब ठीक तरह से अलमारी में रखे होने चाहिए, इधर उधर बिखरे नहीं होने चाहिए। आपके पढ़ने वाले रूम पर चप्पल जूते को बाहर रखना चाहिए और साफ स्वच्छ रूम होना चाहिए। इस बातों को आपको ध्यान देना है। और फिर इसके घर में पढ़ते समय आपको जूते, चप्पल, मोजा पहनकर आपको पढ़ाई नहीं करनी है और इन सबको उतार कर आपको पढ़ाई करनी है। आपको पढ़ते समय उत्तर मुख की तरफ आपका मुख होना चाहिए। यदि आप ऐसा करते हैं तो आप निश्चय ही सफलता प्राप्त करेंगे। प्रिय दोस्तों, ये बहुत ही अच्छे उपाय हैं। हमेशा आप अपने बैग या पर्स में एक मोर पंख रखें। हमेशा आप अपने बैग या पर्स में एक मोर पंख रखें। ऐसा करते हैं तो आपको आत्मविश्वास और बल आपका बढ़ेगा और आपको सफलता प्राप्त होगी। प्रिय दोस्तों, और आपको आगे मैं बता रहा हूं और कुछ अच्छे उपाय हैं जिससे परीक्षा में सफलता के लिए रविवार को सूर्योदय के समय कलश में जल लेकर उसमें लाल चंदन, शक्कर और लाल पुष्प या गुलाब के फूल डालकर सूरज को जल चढ़ाएं। किसको चढ़ाना है? सूरज मतलब सूर्य भगवान को जल चढ़ाएं और मंदिर में लाल पुष्प और मंदिर में लाल वस्तु का दान करें और माचिस और धूप बत्ती दे किसी देवी मंदिर में जाकर दान करें और एक दिन तक आप बिना नमक के भोजन करें। इस उपाय को आप करते हैं तो आपको विद्या हंड्रेड परसेंट आप अपने कार्य सफलता आपको मिलेगी और आप सफल होंगे यदि आप ऐसा उपाय करते हैं तो। प्रिय दोस्तों, आपको दूसरा उपाय बता रहे हैं, विषय तुरंत याद कैसे करें। हम कोई चीज़ याद करते हमें याद नहीं होती। यदि किसी विद्यार्थी को कोई विषय याद करना है, करने में परेशानी आ रही है, तो वह अपनी जुबान को तालू से लगाकर विषय को याद करे, उसे तुरंत याद हो जाएगा। हाँ, बिल्कुल आपने सही सुना। रविवार के दिन शाम के समय यानी सूर्य डूब डूबने से पहले पांच तरह की मिठाइयाँ किसी दुकान से लेकर किसी एक दोने में लेकर पीपल के पेड़ के जड़ में के पास में रखने के कर प्रार्थना करें और उनसे आप प्रार्थना करें और उनसे यह प्रार्थना करें कि आप हमें विद्या में सफलता करें। यह आपको उपाय रविवार के दिन करना है। परीक्षा में मन चाहे अंक प्राप्त करने के लिए अगर आपको लगता लग रहा है कि हम परीक्षा में सफल नहीं होंगे तो आप यह उपाय कर सकते हैं। माँ दुर्गा के मंदिर में जाकर एक पेन, हाँ, आप माँ दुर्गा के मंदिर में जाकर आप एक पेन चढ़ाकर आएं और माँ दुर्गा के मंदिर से दूसरे दिन जाकर आप उस कलम को लेकर आएं और परीक्षा हॉल में आप उस कलम से आप अपने पेपर को दें, निश्चय ही आपको सफलता प्राप्त होगी। ऐसा यदि आप करते हो तो निश्चय ही हंड्रेड परसेंट आप सफल होंगे। प्रिय दोस्तों, आपको और मैं बता रहा हूँ कुछ और अचूक उपाय जो आप देख सकते हैं। हो सकता है कि अगर आप घर के पास दुर्गा जी की मंदिर ना हो तो यह आप किसी भी देवी स्थान पर आप जाकर यह उपाय कर सकते हैं और यह उपाय आप करते हैं, निश्चय ही आप सफल होंगे। प्रिय दोस्तों, इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय श्री राधे, जय श्री कृष्ण। प्रिय दोस्तों, आपको अगले वीडियो के लिए।